ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे Bhakti Bhavna YouTube channel पर। आज मैं आपको श्रावण सोमवार का महा उपाय बता रहा हूँ। श्रावण सोमवार के दिन अगर नाग पंचमी भी पड़ जाती है तो महाशुभ दुर्लभ योग बन जाता है। ऐसा योग जो काफी समय के बाद में बनता है। अगर इस दिन भगवान शिव की पूजा की जाए तो प्रत्येक कार्य सिद्ध हो जाते हैं। इस दिन आठ राशियां बेहद ही भाग्यशाली लकी रहने वाली हैं। भोलेनाथ की कृपा से सभी कार्य सिद्ध होंगे, हर प्रकार के मनोरथ पूरे होंगे। इस दिन भगवान शिव की विशेष रूप से पूजा की जाती है और जिनकी कुंडली में सर्प दोष हो तो उनको विशेष रूप से पूजा करनी चाहिए, जरूर पूजन करना चाहिए। कुंडली में अगर काल सर्प दोष हो, सर्प दोष हो, आंशिक सर्प दोष हो तो इंसान की जिंदगी में अनेक प्रकार की परेशानियां आना शुरू हो जाती। पुत्र प्राप्ति नहीं हो पाती, धन प्राप्ति नहीं हो पाती, प्रत्येक कार्य में रुकावटें आ जाती हैं। अगर आपकी कुंडली में दोष है तो आपको जरूर पूजा करना चाहिए और नहीं है तब भी करना चाहिए। जिनकी कुंडली में काल सर्प दोष है वह नाग नागिन का जोड़ा इस दिन शिवलिंग पर चढ़ाएं। पहले भगवान शिव जी का अभिषेक करें। अभिषेक करने के बाद में भगवान को बेलपत्र चढ़ाएं, भगवान को फल चढ़ाएं, भांग की पत्तियां चढ़ाएं, धतूरे का पुष्प चढ़ाएं और उसके बाद में नाग नागिन का जोड़ा शिवलिंग पर अर्पण कर दें। इससे प्रत्येक मनोकामना पूरी हो जाती है, धन बढ़ता है, सुख समृद्धि बढ़ती है, संतान प्राप्ति के योग बन जाते हैं, पुत्र प्राप्ति के योग बन जाते हैं। यह बहुत बड़ा योग है, बहुत बड़ा शुभ योग जिसे कहते हैं, वह योग बना हुआ है। इस दिन अगर आप पूजन करते हैं तो आपको विशेष लाभ मिलेगा और आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी, धन बढ़ेगा, साथ ही आ रही सारी अड़चने भी दूर हो जाएंगी और सर्पदोष भी शांत होगा। इस दिन आठ राशियां हैं जो बहुत ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। मेष राशि, जिसका योग बहुत ही अच्छा है और इस दिन यह राशि बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली है। मेष राशि के अलावा वृषभ राशि, मिथुन राशि, कर्क राशि, सिंह राशि, लगातार पांचों राशियां इस दिन बेहद ही भाग्यशाली हैं। उसके बाद में वृश्चिक राशि जो इस दिन बहुत ही भाग्यशाली है, कुंभ राशि, मीन राशि, ये राशियां हैं जो इस दिन बेहद ही लकी रहने वाली। अपनी इच्छा बोल करके शिवलिंग पर एक मुट्ठी चावल चढ़ा दीजिए। पुत्र की कामना, धन की कामना, सौभाग्य की प्राप्ति, हर प्रकार की मनोकामना पूरी होगी। sawan somvar का विशेष योग है और फिर शाम के समय प्रदोष काल में चौमुखी दीपक भगवान शिव के सामने आपको जरूर जलाना है। इसका बहुत महत्व होता है। आप ये उपाय करें, आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी, धन बढ़ेगा, पुत्र प्राप्ति होगी और आ रही सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी। ओम नमः शिवाय।